सभी साथियों को नमस्कार, आपका स्वागत है। आप कैसे educational video बना सकते हैं अच्छे से अच्छा, ये आप सीख रहे हैं और मेरी आशा है कि आप जल्दी ही ये सीख जाएंगे। आपने वीडियो का, educational video का फर्स्ट पार्ट आपने देखा और सेकंड पार्ट में आपको जो बताया गया वो थोड़ा डिफरेंट तरीका था, कैसे आप बिना गूगल स्लाइड और अन्य मोबाइल कंप्यूटर टेक्निक के अलावा सिंपली आप कैसे घर की चीज़ों से बना सकते हैं वीडियो। तो वो आप पार्ट टू देख लें, बहुत ही शॉर्ट वीडियो है। हम पार्ट थ्री में आते हैं, जिसमें कि पार्ट फर्स्ट में जो गूगल स्लाइड से हमने वीडियो बनाना सीखा उसका शेष भाग आप जारी रखेंगे। इसको हम ट्रेनिंग के रूप में ले रहे हैं, थोड़ा थोड़ा आप करके सीखेंगे, क्योंकि सारी चीज़ें एक साथ इसलिए नहीं बताई जा रही हैं कि आप कंफ्यूज भी हो जाएंगे, भूल जाएंगे। और जैसा कि अब तक लोग नहीं सीख पाए हैं उसका कारण ही ये रहता है कि लोग यूट्यूब या अन्य तरीक़ों से सीखने का प्रयास करते हैं, परंतु बहुत ही छोटे तरीके से सिखाया जाता है, कम टाइम में सिखाया जाता है, तो चीज़ें सीख नहीं पाते और लोग फिर उसको करना ही छोड़ देते हैं। तो हम अब शुरू कर रहे हैं। तो देखिए गूगल स्लाइड को ये ऐप हमने आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिया होगा, उस पर आपने शुरू कर दिया होगा। थोड़ा बहुत करना सीखना, आप थोड़ा थोड़ा खुद प्रयास करेंगे, रोज़ जितना मैं सिखा रहा हूँ तो आप बिल्कुल ही जल्दी सीख जाएंगे। देखें आप इसको टच करके हम खोलते हैं तो इस तरीके से आपका ये इंटरफेस खुल जाएगा। कल हमने देखी इसकी कई चीज़ें, हमने ये सबसे ऊपर सर्च स्लाइड के ये तीन डंडे दिए हैं, उसके नीचे हमने ये देखा तो ये इसमें जो फंक्शन है इसके रिसेंट फ़ोटो देखते हैं, इसमें शेयर्ड बाय मी क्या क्या मेरे द्वारा शेयर किया गया है वो चीज़ें दिखेंगी। यहाँ पर किसी वीडियो को आपने स्टार करके रखा है टच करके तो स्टार्ट में दिखेगा वो। ऑफलाइन फाइल से यदि आपको देखना है तो ऑफलाइन दिखेंगी। ट्रैश ये वो चीज़ होती है जहाँ पर कि मान के चले आपसे कोई फाइल डिलीट हो गई, कोई वीडियो डिलीट हो गया तो उसकी स्लाइड्स डिलीट हो गई तो वो स्लाइड्स आपकी यहाँ पड़ी रहेंगी। तो यहाँ इसको टच करेंगे तो देखिए आप मेरे द्वारा जो भी इसमें पहले की जो फाइलें हैं वो दिख रही हैं, तो मैं इनको दोबारा से ले सकता हूँ। तो ये हमने कल बताया था आपको। इसके अलावा हमने कल बताया था आपको ये प्लस का निशान सबसे नीचे आप इसको टच करेंगे तो चूज़ टेम्पलेट, ये टेम्पलेट के बारे में आपको बताया गया था कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ टेम्पलेट्स जो भी आप साइंस संबंधी, रेसिपी संबंधी इस्तेमाल करना चाहते हैं वो आप इसमें गूगल द्वारा बनाई हुई हैं, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आगे हम आते हैं इसके नीचे न्यू पावर पॉइंट फाइल, हम इसको टच करेंगे, इसी में हमको काम करना है। इसको आप टच करें, देखें तो आपके सामने इस तरीके से स्लाइड खुल जाती है। ये पहली स्लाइड, पहला पेज खुला हुआ है। इसमें नीचे देखें आप, ये प्लस का निशान लग करके आप यहाँ पर स्लाइडें और बढ़ा सकते हैं। इसमें जिस तरह की आपको स्लाइड चाहिए, मान के चलें कि आपको देखिए इसमें ये टाइटल एंड टू कॉलम्स वाली स्लाइड चाहिए तो आपने इस पर टच किया तो ये स्लाइड खुल गई आपके सामने। अब इसके, इसमें देखिए डबल एड टू टाइटल, अब इसको टच करेंगे तो इसमें हम लिख सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो यहाँ मान के चलें इस पेज पर, इस स्लाइड पर आपको टाइटल देना है किसी चीज़ का, तो वो आप इस तरीके से इसको सिलेक्ट करके और यहाँ पर हम उसका नाम लिख देंगे। तो यहाँ पर ये लिखता जाएगा और ये आपका मान के चलें हेडिंग हो जाएगा। अब यहाँ देखिए ये इसमें दो लेफ़्ट और राइट बने हुए, तो यहाँ पर आप डबल क्लिक करेंगे तो ये लिखने के लिए आ जाएगा। यहाँ आपने कुछ लिखा तो ये लिख जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आपको कुछ लिखना है तो आपने यहाँ लिखा और इस तरीके से ये यहाँ भी लिख जाएगा। यानी एक ही पेज पर आप दोनों तरफ चलते चलेंगे। जैसे कि आपको कोई चीज़ का डिफरेंस बताना है, टेबल बनानी है, तो डिफरेंस यहाँ बत जाएगा और यहाँ पर वो डिफरेंस का टाइटल क्या है वो लिख जाएगा ऊपर कि किस किस चीज़ में आप डिफरेंस बताना चाहते हैं। जैसे कोई भी चीज़ हो सकती है उसमें यहाँ पर और ये इस तरीके से। तो इस तरीके से आप स्लाइड, अब नीचे आप देखिए ये डबल स्लाइड लेते ही ये नीचे ऑप्शन खुल गया अनसेव्ड चेंजेस सेव। यहाँ आप सबसे पहले यहाँ सेव का टच करके सेव ज़रूर कर लें। तो इसको हमने सेव का बटन दबाया, गूगल ड्राइव में ये सेव हो जाएगी हमारी फाइल, क्योंकि फिर ये बाद में खो गई तो दिक्कत हो जाएगी, आपने इतनी मेहनत करके बनाई और वो चली जाएगी। तो इसको आप सेव करते चलें, आप इसको नाम दे दें जो भी फाइल आप बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि बहुत सी फाइलें बन जाती हैं। हम उसका अब इसमें हम नाम दे दें how to make educational video. तो ये फाइल हम बना रहे हैं। अब ये देखिए आप सेव कर लीजिए इसको, सेव हो गई, यानी कि अब ये नीचे आ जाएगा तो ये आपके सेव्ड फाइल में चली जाएगी, गूगल ड्राइव में ये सेव हो जाएगी। अब आप बिना टेंशन के इसमें काम करते रहिए, ये फाइल सेव होती रहेगी। बीच बीच में भी आप इसको ये ऊपर जब बैक करते रहेंगे तो अपलोड होता रहेगा, सेव होती रहेगी, पर ये फाइल अब गायब नहीं होगी आपकी। तो ये आपने देखा किस तरीके से हम ले सकते हैं। ये देखिए इसको बैक करेंगे तो ये फाइल यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो जाती है, जो भी चेंजेस किए हैं, और ये अपने आप हो जाएगी। यहाँ ये ध्यान रखना कि ये नेट से ही चलता है, गूगल स्लाइड जो भी काम करते हैं वो, इसलिए इसमें ये चीज़ें आती हैं। अब देखिए हम एक स्लाइड हमने जोड़ी और इस तरीके से आप कई स्लाइड है, अलग-अलग स्लाइड है, जो आपकी उपयोगिता है उस तरीके की स्लाइड आप ले सकते हैं। सबसे लास्ट में देखिए आप नीचे ब्लैंक वाली स्लाइड है। हम मैक्सिमली जो मैटर लिखते हैं उसमें हम ब्लैंक वाली यूज करते हैं, तो ये ब्लैंक आ जाएगी, इसमें कोई टाइटल या सब टाइटल वाली स्लाइड नहीं है, ये सिंपल। अब यहाँ हम मान के चलें कितनी भी स्लाइडें ऐड कर सकते हैं, ब्लैंक लेते चलिए आप देखिए चार स्लाइड हो गई, एक और ले लिया आपने, पाँच हो गई, एक और ले लिया आपने, छः हो गई, फिर प्लस पे दबाया आपने, एक और ले लिया आपने, सात हो गई, प्लस पे दबाया आपने, देखो एक और हो गई, आठ, सात आठ स्लाइडें। इसको आप नीचे इस पर स्क्रॉल करके टच करके सरकाएंगे तो सारी स्लाइडें दिख जाएंगी। जिस स्लाइड पर आप करने, काम करना चाह रहे हैं, मान लो पांचवी स्लाइड पर काम करना चाह रहे हैं, टच करें, पांचवी खुलेगी, चौथी खुलेगी। तो सबसे पहले हम पहली स्लाइड पर हम काम करना सीख रहे हैं। अब देखिए ये हमने सेलेक्ट ले ली, तो सबसे पहले ये स्लाइड पे ये लिखा हुआ आएगा double F tap to add title, यानी कि इस पर टाइटल ऐड करने के लिए आप डबल क्लिक करें। तो हम डबल क्लिक करेंगे तो देखिए डबल क्लिक करने पर इस तरीके से खुल जाता है और हम लिखते जाएंगे, ठीक है ना। तो अभी हम इसको हटा देते हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो इस पर लॉन्ग प्रेस करते करेंगे इस पर, तो आप ये देखिए इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ऊपर आप देखिए ब्लैक में डिलीट का डब्बा आ जाएगा, उस पर टच करेंगे तो ये हट जाएगा। ये भी हमको नहीं चाहिए, आप इस पर थोड़ा प्रेस करेंगे, प्रेस करते ही ऊपर डिलीट का बटन आएगा, हम उसको दबा देंगे। तो अभी हमारा प्लेन स्लाइड हो गई, इस पर कोई टाइटल वगैरह हमको नहीं चाहिए, या फिर हमको चाहिए भी तो हम अपने अच्छा से अपने मन से कलर का अच्छे डिज़ाइन का बनाएंगे। तो उसको करने के लिए हमें प्लेन चाहिए, हमें उनका डबल एड टाइटल वगैरह नहीं चाहिए। तो ये आपके प्लान हो गया, ठीक है। तो नीचे आपने सीख लिया कि आप कैसे स्लाइड को, पेज को ऐड करते चलेंगे। अब हम इसके मेन फंक्शन पर जाते हैं कि पहला पेज है, हम इसमें कैसे काम करेंगे। तो सबसे ज़रूरी इस गूगल स्लाइड का जो फंक्शन है, जहां सबसे ज़्यादा आपको आवश्यकता है सीखने की, वो आप सबसे ऊपर जाइए प्लस का निशान, ये ऊपर जो प्लस का निशान है, आप इस प्लस पर आप दबाइए तो देखिए नीचे सारे ऑप्शन खुल जाएंगे। सबसे पहले कमेंट है, यानी कमेंट में आप जो भी काम कर रहे हैं स्लाइड पर, उसको जब आप बना करके किसी को भेजेंगे, शेयर करेंगे, मान के चलें मेल आईडी पर आपने भेज दी किसी को, तो उसके साथ में यदि कोई कमेंट करके भेजना चाहते हैं आप कि आप इस फाइल को देखें, आप इसमें ये करें वो करें, तो कमेंट डाल करके आप ये हम जब टच करेंगे तो टच करते ही देखिए आप कमेंट सेक्शन खुल जाएगा और यहाँ आप लिख दीजिए कुछ भी और वो कमेंट पे आप टच कर देंगे तो कमेंट इसके साथ ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप देखिए, इसको हम आप देखिए नीचे कमेंट वन कमेंट दिख रहा है आपको। पहली स्लाइड पर हम जो भी काम करेंगे उसके नीचे एक लिखा हुआ है और उसके नीचे मैसेज का छपा हुआ है, यानी इस स्लाइड के साथ में कुछ कमेंट है, जो भी शेयर जब करेंगे तो उसके साथ में ये जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप कमेंट ऐड कर सकते हैं। हम दोबारा से प्लस का बटन दबाते हैं ऊपर, देखिए अब इसके नीचे टेक्स्ट आ गया। टेक्स्ट में वो हमको चीज़ें दिखेंगी जो हमको लिखना है। अब यहाँ आपका मेन काम है, मान के चले आप साइंस का, सोशल साइंस का, इंग्लिश का कोई मटेरियल आप अपनी जो जानते हैं, आप अपने ज्ञान से, नॉलेज से उसको बच्चों तक भेजना चाहते हैं, तो फिर आप उसको टाइप करके लिखेंगे, उसको डिज़ाइन करके लिखेंगे, किस तरीके से आपको समझाना है। मैंने आपको मेरे इंग्लिश वीडियोज़ आप देख लें चैनल पर, तो वो सारे इसी गूगल स्लाइड से बने हुए हैं और किस तरीके से उनमें कलर, डिज़ाइन और अक्षरों का किया गया है कॉम्बिनेशन, वो आप समझ लें, ठीक है। तो अब यहाँ टेक्स्ट हमको ऐड करना है। टेक्स्ट देखिए, आप टेक्स्ट ऐड करते ही नीचे इसका ये की बॉक्स खुल गया, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, ये सबसे ऊपर पहले आपको दिया बी, बी यानी बोल्ड, कोई अक्षर बोल्ड हो जाएगा, आई इटैलिक हो जाएगा वो अक्षर, यू माने अंडरलाइन हो जाएगा, और यहाँ ए जो लिखा हुआ है उसके नीचे इसमें कलर होते हैं, अक्षर का कलर। और ये इस तरीके से आप आगे देखें, पैराग्राफ वाली सेटिंग है, यहाँ आप ये क्लिक करेंगे तो पैराग्राफ किस तरह का चाहिए वो हो जाता है। और यहाँ पर आपको उसमें पॉइंट वार चीज़ें लिखनी है तो इसको दबाते ही आप देखेंगे पॉइंट आ जाते हैं। वन टू थ्री आपको करना है तो वो इसमें आ जाते हैं। तो इस तरीके से ये सेटिंग हो जाती है। वो आप व्यू में दबा करके देख सकते हैं कि ये आपकी स्लाइड कैसी लग रही है। तो ये आप पहली स्लाइड पर आ गए, ठीक है। अब इसको हम दोबारा प्लस दबाते हैं तो हम टेक्स्ट पर गए, टेक्स्ट पर ये आ गया, ये आपको बताया। अब मान के चलें कि हम इस पर कुछ लिखना है हमको, तो यहाँ हम लिख लेते हैं। अब लिखने के लिए पहले थोड़ा सा इसको स्लाइड को जो इसमें बॉक्स बना हुआ है इसको हम बड़ा करेंगे। इस तरीके से टच करके डॉटेड पर उंगली दबा करके प्रेस करते हुए आपको लाना है और प्रेस करते हुए आप लाएंगे तो इस तरीके से ये जितना आप इस पूरी स्लाइड पर चाहते हैं वो आपका हो जाएगा। इसको फैला करके आप टच करते हुए सरका के ले जाएंगे पूरी स्लाइड पर। अब ये हमारा इसलिए हमने बड़ा किया कि इसमें जो हम काम करना चाहते हैं वो जो डॉटेड के अंदर ही काम होगा। अब अब पूरी स्लाइड पर काम करना है तो इसको फैलाना पड़ेगा हमको, तो पूरी स्लाइड पर हमने इसको फैला लिया। स्लाइड माने ये पेज है हमारा जिस पर हमको काम करना है। अब देखिए कि आपको कोई टाइटल लिखना है तो आप सबसे पहले यहाँ पर देखिए उसको आप सेंटर में लाना चाह रहे हैं तो यहाँ इसको आप दबाइए तो अभी तो ये लेफ्ट से शुरू होगा लिखना, पर यहाँ आप करेंगे तो देखिए लिखना बीच में आ जाएगा। यहाँ ये करेंगे आप तो राइट में आ जाएगा और ये फिर शुरुआत में बैलेंसिंग चलेगा। तो मान के चले हमको सेंटर में लिखना है तो यहाँ सेंटर में अब हमने इसको कर लिया कर्सर को। अब हम लिखते हैं, मान के चलें कि हमने ये लिखा, अभी आपको ये दिखेगा नहीं, मैं आपको बताऊंगा। अभी हमने लिख लिया how to make educational video, ठीक है। अब ये लिखने के बाद में हमको ये देखिए ऊपर सबसे ऊपर जो फंक्शन है, इसके प्लस के बाद में जो फंक्शन आएगा, ऊपर आप प्लस के बगल में ए लिखा हुआ है, ए के बगल में नेटवर्क टाइप का लिखा हुआ है, आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ आप ये खुल गया। देखिए आप इसको दबाते ही ये बहुत, ये भी बहुत महत्वपूर्ण इसमें काम है जो होनी है। जैसे टेक्स्ट है तो टेक्स्ट आपका जो लिखा हुआ है आपको उसका फॉन्ट साइज कैसा लेना है, उसका साइज अक्षर का कैसा रहेगा, टेक्स्ट जो लिखा हुआ है आपने उसका कलर कैसा रहेगा, उसमें आपको हाईलाइट चाहिए तो वो हाईलाइट के लिए खुलेगा। क्लियर फॉर्मेटिंग इसमें कुछ खास बात नहीं है। यहाँ पैराग्राफ टच करेंगे तो आप पैराग्राफ उसमें लिखा हुआ है उसको कैसा चाहिए आपको, शेप कैसा चाहिए ये आपको मैं अभी बताऊंगा। तो पहले हम टेक्स्ट पर जाते हैं। अब हमने जो लिखा है हमने टाइप कर लिया पहले तो, अब हम इसको बड़ा करना है, कलर करना है, तो सबसे पहले जो लिखा हुआ है उस पर आप थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करेंगे जो भी लिखा हुआ है, तो आ, इसको आप सिलेक्ट करेंगे पहले तो डबल टच करके थोड़ा करेंगे, थोड़ा प्रयास सीख जाएंगे आप। तो ये इस तरीके से दो डॉटेड खुल जाएंगे और फर्स्ट डॉटेड को हम ऐसे खींचते हुए इस तरह लाएंगे, पूरा सिलेक्ट कर रहा है हमको जो लिखा हुआ है उसको सिलेक्ट कर लिया हमने। सिलेक्ट होने के बाद में इस तरीके से सिलेक्ट कर लिया, फिर हम इसमें चेंजिंग कर सकते हैं। अब चेंजेस देखिए आप किस तरीके से करना है। हम इसको ऊपर जो ए दिया है उसको दोबारा दबाएंगे तो अब देखिए ये खुल गए। अब यहाँ पर पहले सबसे पहले तो हम ये अक्षर दिख नहीं रहे हैं तो ये साइज़ को बड़ा कर लेते हैं। आप देखिए साइज़ अभी चौदह पर है, जब आपकी गोल स्लाइड शुरुआत में खुलेगी तो ये फिक्स है, यानी स्टार्टिंग में ये चौदह पर ही दिखाएगा फॉन्ट का साइज़। आपको बढ़ाना ही है, इसको घटाना है बढ़ाना है वो सब आप कर सकते हैं। अब मान के चलिए देखिए सिलेक्ट होने के बाद हम बढ़ाते जा रहे हैं, ऊपर आपका साइज बढ़ता जा रहा है, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ता जा रहा है। जितना आप चाहेंगे उतना ये बढ़ता जाएगा, जितना बढ़ाएंगे अक्षर नीचे आता जाएगा, क्योंकि वो पेज पर सेट तो होना ही है। अब इसको आप देखिए डिक्रीज़ करना है, वो इंक्रीज़ के लिए था, अब इसको डिक्रीज़ करना है, आप दबाते जाइए डिक्रीज़ होता जाएगा। तो इस तरीके से आप जो लिखा हुआ है उसको सिलेक्ट करने के बाद में इसको अक्षरों को आप डिक्रीज और इंक्रीज कर सकते हैं। देखिए फॉन्ट में, फॉन्ट में आप देखिए सामने इसकी जो लैंग्वेज है वो इस तरीके की लैंग्वेज में ये लिखा हुए हैं, जो लेटर्स हैं अक्षर वो इस तरीके से लिखे हुए हैं। ये हमको अच्छा नहीं लग रहा लिखा हुआ है जो, इसको थोड़ा सा हमको डिज़ाइनर करना है अक्षरों को, तो आप इस पर दबाते चलिए, आपको किस तरह के अक्षर चेंज होते जाएंगे। देखिए आप लेटर चेंज होते जाएंगे, आपको जैसा चाहिए आप वैसा लिखते जाइए। देखिए इसमें आप टच करेंगे आपको उसी तरह का जो डिजिट लेटर्स का डिज़ाइन है वो आपका चेंज होता जाएगा। इसमें आप अपने हिसाब से जैसा भी आप चाहते हैं, जो भी अच्छा आपको लगे वो आप फॉन्ट का डिज़ाइन चेंज सेलेक्ट कर लें। ठीक है, तो आप फॉन्ट का सीख गए, आप साइज़ का सीख गए। अब हमको ये अक्षर जो लिखा हुआ है उसका जो टेक्स्ट है उसका कलर चेंज करना है। अभी देखिए आप ब्लैक कलर है, ब्लैक गोला छपा हुआ है, इसको आप टच करेंगे तो ये आपके कलर दिख जाएंगे कि आपको जो कलर करना है। मान के चलें आपको रेड लेना है तो देखिए आपका अक्षर का कलर रेड हो गया, ग्रीन लेना है ग्रीन हो गया, ब्लू, आपको जैसा चाहिए वैसा हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर अलग अलग टाइप के दिए हुए हैं, बेसिक कलर हैं ये। इसके बाद थीम पर टच करेंगे तो थीम वाले कलर भी होते हैं, तो आपको जैसा चाहिए वैसा चेंज हो जाता है। तो आप बैक में जाएंगे तो ये आपका टेक्स्ट कलर हो गया। इसके नीचे देखिए आप हाईलाइट कलर, हाईलाइट कलर पर आप टच करेंगे। हाईलाइट आप समझते हैं कि कोई जो हमने लिखा हुआ है अक्षर उसके पीछे कोई वर्ड को हमको हाईलाइट करना है, तो हाईलाइट आप देखिए आप इसको दबाते ही अक्षर जो लिखा हुआ है जैसा सिलेक्ट किया है वो हाईलाइट होता जाएगा। ठीक है ना, अभी तो मैंने पूरा लिखा हुआ सिलेक्ट कर रखा है, आपको ये तो कोई एक ही शब्द को हाईलाइट करना है, जैसे आपको एजुकेशन वाले को ही करना है तो आप पहले उसको एजुकेशन वाले को सिलेक्ट करें, उसके हाईलाइट होते जाएंगे। हाईलाइट के ये आप उसके सारे फंक्शन सीखे, फॉन्ट आप सीख गए, साइज आपने बड़ा घटा सकते हैं, टेक्स्ट कलर हो गया आपका, हाईलाइट हो गया। ठीक है, अब यहाँ देखिए ऊपर बोल्ड ये भी लिखा हुआ है, आप ये जो लिखा हुआ है इसको और बोल्ड करना है तो आप बोल्ड पर टच करेंगे तो ये जो लिखा हुआ है वो थोड़ा बोल्ड हो जाएगा, यानी काला हो जाएगा थोड़ा सा। इटैलिक करना है, तिरछा करना है, आई को दबाइए आप, अक्षर तिरछे हो जाएंगे, इटैलिक हो जाएंगे। जो लिखा हुआ है उस पर आपको अंडरलाइन करना है तो आप यू दबाइए, अंडरलाइन हो जाएगा। और ये कई तरह के अन्य फंक्शन हैं जो इसमें क्रॉस करना है। देखिए आप लिखा हुआ जो है वो कट गया, उस पर नीचे उस पर लाइन खिंच गई। तो ये आप इसमें कई तरह के प्रयोग हैं, आप सीखेंगे तो प्रयास करें, प्रैक्टिस करें। ठीक है, ये हुए जो फंक्शन है वो टेक्स्ट से रिलेटेड हैं। अब हमको जो लिखा हुआ है वो आप पैराग्राफ चेंज करना है सेटिंग, तो आप पैराग्राफ टच करेंगे तो पैराग्राफ रिलेटेड ये फंक्शन खुल जाते हैं इसमें। अभी ये लिखा हुआ है वो आप देखिए ये लेफ्ट में हो गया, आप सेंटर में लाना चाहते हैं तो सेंटर वाला दबाएंगे, देखिए आप सेंटर में हो गया, राइट में हो गया, और पूरा पेज पे भरा हुआ लिखा हुआ है वो आपको इस तरीके से मैनेज इससे हो जाता है। तो ये पैराग्राफ की सेटिंग हो गई। यहाँ और भी सेटिंग दी है, जिसे लाइन स्पेसिंग दिया हुआ है, लाइन के बीच में आपको कितना गैप चाहिए, आप वो गैप जो नीचे लाइनें आई हैं उनमें गैप कितना चाहिए पैराग्राफ में, वो इससे हो जाता है। तो जनरली हम एक पर सेट रहता है। तो ये आपका पैराग्राफ हो गया। अब आप देखिए शेप, ये शेप पर आप दबाएंगे तो अब जो लिखा हुआ, अब ये शेप में क्या होता है, अब मान के चलिए ये स्लाइड है, ये स्लाइड बिल्कुल वाइट है, ठीक है। अब ये स्लाइड जिस पर हम लिख रहे हैं उस पर हमको कलर चाहिए, हमको कलरफुल पेज चाहिए, ठीक है ना। तो कलरफुल पेज के लिए आप फिल कलर, आप इसको टच करेंगे, देखिए टच करेंगे तो यहाँ पर सब तरह के कलर दिए हुए हैं। अब आप देखिए किस तरीके से इस पेज का कलर बदलता है। आप देखिए ये आपने टच किया, तरह तरह के अलग अलग रंग हैं इसमें। आप येलो लें, आप ग्रीन लें, आप ब्लू लें, आपका जो अच्छा लिखा हुआ है वो दिख दिख रहा है, बस उसके बैकग्राउंड में आपको पेज कैसा चाहिए वो आपको सेट करना है। आप देखते चलिए, ये आपका ये थीम वाले कलर भी ले सकते हैं, इसमें जैसा आपको चाहिए वो आप कर सकते हैं। तो ये आपका, अब जनरली आपको वाइट पे काम करना है तो आप वाइट पर टच करके रखें। तो ये फिल कलर हो गया, ठीक है। फिल कलर के नीचे अब देखिए बॉर्डर कलर, अब ये जो स्लाइड है इसके चारों तरफ हमको बॉर्डर चाहिए, तो आप बॉर्डर पर टच करेंगे तो बॉर्डर कलर भी कैसा चाहिए, अब ये बॉर्डर कलर पहले सिलेक्ट कर लें आप। यहाँ जनरली ये ब्लैक पर सेट रहता है, पर हमको साहब ये मान के चलें कि ग्रीन चाहिए, तो आपने ग्रीन पर टच कर दिया, ठीक है, ग्रीन पर टच कर दिया, आप ब्लैक, आप बैक चलें तो अब बॉर्डर कलर हो गया। कलर के नीचे आप देखिए बॉर्डर वेट, यानी कि उसकी जो मोटाई कितनी रहेगी बॉर्डर की, वो आप इस पर देखिए इंक्रीज और डिक्रीज कैसे करेंगे। देखिए आप, मैं दबाता चल रहा हूँ, बॉर्डर का साइज बढ़ता या बढ़ गया, मैक्सिमली हो गया ये 24, इसको कम करना है, हम इसको डिक्रीज करते चलेंगे, डिक्रीज हो जाएगा। तो इस तरीके से ये बदल जाता है। जनरली ये ब्लैक पर सेट रहता है, हमको चेंज करना है तो हम बॉर्डर कलर में जाके चेंज कर लेते हैं। बॉर्डर जो दिया है वो हमको कैसा चाहिए, बॉर्डर डैश वाला चाहिए, आप इसको टच करेंगे तो डैश चाहिए, तो ये डैश वाला भी आपके सामने बना हुआ है। आप डॉटेड वाला देखिए, आप इसको दबाएंगे तो डॉटेड हो गया बॉर्डर आपका। ऐसा चाहिए तो ये बॉर्डर हो गया। तो ये इस तरीके के आपके नीचे ये दिए हुए हैं, आपको जैसा बॉर्डर चाहिए अपने लिखे हुए पेज में वो आप इस तरीके से इस बॉर्डर डैश से हो सकता है। जो लिखा हुआ है उस पर ड्रॉप शेडो आपको चाहिए तो अप्लाई ड्रॉप शेडो आप करेंगे तो जैसा आपको चाहिए वैसा आपको इसमें शेडो दिखेगी। ये आप जैसा करते जाएंगे वैसा आप इसमें होता जाएगा। रिफ्लेक्शन चाहिए तो आपको ये अप्लाई रिफ्लेक्शन कर देंगे तो इस तरीके से ये रिफ्लेक्शन भी होगा। आप इसमें जितना वर्क करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, वो आप सीखते जाएंगे। तो इसके आप ये फंक्शन समझे। अब हम जितने भी हमने काम किए वो आपके सामने स्लाइड पर दिख रहे हैं, पर ये स्लाइड ये हमको ऐसा ही चाहिए तो हम ऊपर जो राइट का दिया है ब्लू कलर में, उस राइट को टच कर देंगे तो जैसा इसमें है वो उतने ही सेट हो जाएगा। ये देखिए आप सेट हो गया, कमेंट भी लिखा हुआ है। ये पहली स्लाइड पर हमने काम किया था, वो दिख रहा था। हम दूसरी स्लाइड पर जाते हैं, पहली स्लाइड का काम खत्म, हम दूसरे पेज पर आ गए, इस पर हमको काम करना है। तो आप प्लस दबाएंगे, फिर से आपके, फिर से आप कोई काम करें, टेक्स्ट की बात होगी। अब हम इमेज पे आते हैं, देखिए आप इमेज पर टच करेंगे। इमेज आपको अभी की चाहिए तो आप कैमरा दबाइए, कैमरा दबाएंगे तो आपको इमेज इस तरीके से जो दिख जाएगी। अब आपको इमेज जो मान के चले कि आप देखिए इमेज पर आपने क्लिक किया तो फ्रॉम फोटोज़ में तो आपकी गैलरी के फ़ोटो आएंगे, पर आपको अभी क्यों कोई चीज़ आपने लिखी है उसका फ़ोटो खींचना है तो आप, आप फ्रॉम कैमरा पे जाइए, आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। मान के चलें ये पेज आपके नीचे रखा हुआ है, आपने इसको फ़ोटो इसका खींच लिया, आपने इसको टच कर लिया, देखिए इसको फ़ोटो आपने खींचा, इस पर आप ये राइट कर दें तो देखिए ये फ़ोटो आपका स्लाइड पर आ गया, ठीक है ना। अभी लेटेस्ट आपको फ़ोटो यदि इस पर डालना है वो इस, इसको आपको पूरी स्लाइड पर रखना है तो आप इसको बड़ा घटा सकते हैं इस तरीके से। अब देखिए आप इसमें इमेज पे आप गए, इमेज पर फ्रॉम कैमरा हो गया, आप फ्रॉम फोटो से आप जाएंगे तो फोटो से आपकी गैलरी के फ़ोटो खुलेंगे इसमें। देखिए आप ये सामने अभी जो मैंने फ़ोटो खींचा था वो भी आपको ये दिख रहा है रिसेंट में। आप इस तरीके से जाएंगे तो यहाँ पर जो भी आपके गैलरी फ़ोटो, आपकी जो भी फ़ोटो डले हुए हैं वहाँ आप जाएंगे। मान के चलिए आप गैलरी में हम जाते हैं तो गैलरी खुल जाती है। अब गैलरी में जैसा फ़ोटो आपको चाहिए वो आप फ़ोटो में जाएंगे। इसमें आप देख लीजिए किस तरह का फ़ोटो आपको चाहिए, ये सारे फ़ोटो डले हुए हैं। मान के चलें कि हमको ये फ़ोटो चाहिए तो इस फ़ोटो को हमने लिया, देखिए आप ये आ गया, मतलब वहाँ टच करते ही डायरेक्ट फ़ोटो आपके सामने आ जाएगा। अब मान के चले हम ये दोनों फ़ोटो हो गए हमारे पास में, एक हमने खींचा था कैमरे से वो भी आ गया और दूसरा हमने ये जो गैलरी से लिया वो भी आ गया। तो अब इसको हमने ये दूसरी स्लाइड हो गई, तीसरी स्लाइड पर आ गए हम, इसमें फिर किया हमने। तो अब आप यहाँ पर ये इमेज हो गया आपका, शेप ले सकते हैं। शेप में आपके मैथमेटिकल जो भी सर्कल वगैरह हैं ये सारे दिए हुए हैं, आप जो भी सिलेक्ट करेंगे वो इमेज आपकी इसमें आ जाएगी। इसको घट, घटा बढ़ा लेंगे आप, ठीक है ना। और इसमें आप दोबारा जाइए इमेज में, तो आ, शेप में, शेप में आप गए तो ये देखिए एरो भी इसमें दिए हुए हैं, अलग अलग तरह के, अलग तरह के फ्लो चार्ट दिए हुए हैं। आपको फ्लो चार्ट जैसा लेना है वो आप ले लीजिए यहाँ से। कॉल आउट आपको लेना है तो कॉल आउट आपके अलग अलग तरीके के दिए हुए हैं, इक्वेशन दिए हुए हैं, प्लस माइनस जो भी आपको यूज करना है वो सारे दिए हुए हैं। इसके बारे में हम अब फिर बात करेंगे अगले वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो भी काफ़ी लंबा हो चुका है। आप जितना आप सीखे हैं उसको प्रैक्टिस करें। थोड़ा सा मुझे इनकरेज करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि मुझे प्रोत्साहन मिले। Thank you.